दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी एकदम बढ़िया होंगे और आपकी गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन एकदम बढ़िया चल रही होगी। दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है उन सभी कैंडिडेट्स का जो हमारे चैनल पर जुड़े हुए हैं, Study with RaviGautam के साथ जुड़े हुए हैं। दोस्तों, स्पेशली आज का जो वीडियो है ये उन कैंडिडेट्स के लिए है जिनका DFCCIL का एग्ज़ाम होने वाला है। तो दोस्तों, जैसा कि पता है कि DFCCIL की जो वैकेंसी आई थी, जो रिक्रूटमेंट आई थी, उसके एग्ज़ाम की डेट आ गई है 25 तारीख को। ऑपरेशन एंड ऑपरेशन एग्जीक्यूटिव का जो एग्ज़ाम है वो होने वाला है 25 अगस्त को। तो दोस्तों, उसके एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं। अब एडमिट कार्ड को डाउनलोड कैसे करना है, डाउनलोड करने के लिए जो लिंक है, या तो आपको मेल भी आ चुका होगा या फिर आप उसकी ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो हमने सीधे सीधे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करा दिया है, आप वहाँ से सीधे क्लिक करके लॉगिन पेज पे जा करके अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज का जो ये वीडियो होने वाला है, आज का ये वीडियो DFCCIL के एग्ज़ाम का जो एडमिट कार्ड है उसको कैसे डाउनलोड करना है, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, जिन लोगों का D F, DFCCIL का एग्ज़ाम है वो अपने एडमिट कार्ड को कैसे डाउनलोड करें, तो दोस्तों ये मैं सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम की वेबसाइट से आपको एडमिट कार्ड के सेक्शन में ले जा करके आप नीचे आएँगे तो आप यहाँ पर देखेंगे कि D F, DFCCIL various post admit card यहाँ पर का लिंक दिया गया है। इस लिंक के ऊपर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, आप नेक्स्ट पेज पे, वेब पेज पे क्या कर जाएँगे, मूव कर जाएँगे। दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो वेरियस पोस्ट आई थी वो ये सब थी, इसकी टोटल नंबर ऑफ पोस्ट ये दी गई थी। अभी जो 25 को एग्ज़ाम है वो executive operations and business development का एग्ज़ाम है, जिसकी क्वालिफिकेशंस थी बैचलर डिग्री मांगी गई थी किसी भी स्ट्रीम में मिनिमम 60% मार्क्स के साथ में। ठीक है दोस्तों, तो जिन कैंडिडेट्स का फर्स्ट डिवीज़न के साथ में ग्रेजुएशन है वो ये एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते थे। ठीक है, और भी अलग-अलग पोस्ट के लिए थे। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे वैकेंसी का डिस्ट्रिक्ट कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूशन दिया गया है कि किस तरीके से सीटें बांटी गई हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करना बताने वाला हूँ। आप यहाँ पर नीचे आएँगे तो आप देखेंगे डाउनलोड एडमिट कार्ड, तो आप यहाँ से अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, जैसे ही आप डाउनलोड एडमिट कार्ड पे क्लिक करेंगे, आप सीधे सीधे DFCCIL के वेबसाइट के लॉगिन पेज पे चले जाएँगे। DFCCIL की फुल फॉर्म होती है dedicated freight corridor corporation of India limited. दोस्तों, ये एक अलग से मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के अंतर्गत चलाई जाने वाली एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एक बॉडी है। ठीक है, चलिए, तो जैसे ही आप लॉगिन पेज पे आएँगे तो आपको करना क्या है कि अपनी यूज़र आईडी या एप्लीकेशन फॉर्म नंबर या कैंसिल रजिस्ट्रेशन नंबर आप यहाँ पर एंटर करेंगे।
जो भी कैंडिडेट का पासवर्ड है वो पासवर्ड कैंडिडेट अपना पासवर्ड यहाँ पे एंटर करेगा और इस कैप्चा कोड को वो यहाँ पे एंटर करेगा, then login पे बटन पे क्लिक करेगा। दोस्तों, इन केस अगर आप अपना पासवर्ड भूल गए हैं या यूज़र आईडी भूल गए हैं तो आप यहाँ से रिकवर कर सकते हैं। पासवर्ड को चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए हम एक कैंडिडेट की यूज़र आईडी और पासवर्ड को यहाँ पे एंटर करते हैं और एडमिट कार्ड को डाउनलोड करके बताते हैं। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि यूज़र आईडी और पासवर्ड को एंटर कर दिया गया है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर कैप्चा कोड भी एंटर कर दिया गया है। अब हम लॉगिन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि फिर से आपके सामने लॉगिन हो जाएगा। कैंडिडेट का फर्स्ट टैब में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या है, एप्लीकेशन डिटेल्स दी गई हैं। इस पे क्लिक करके आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं और ये हेल्प डेस्क दिया गया है। ठीक है दोस्तों, सबसे पहली बात आप देख सकते हैं कि जो हमारा D D O, D D A के एग्ज़ाम के मैंने एडमिट कार्ड को डाउनलोड करना आपको बताया था, एग्जैक्टली ये वैसा ही है, वही पोर्टल है। ठीक है, बस वो डीडीए के लिए था और ये DFCCIL के लिए है। तो आपको करना क्या है, एडमिट कार्ड पे आप क्लिक करेंगे। जैसे ही एडमिट कार्ड पे क्लिक करेंगे और इसे ऊपर करेंगे तो आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का एक बटन दिया गया होगा, वहाँ से आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के बाद आपको कैसा दिखेगा ये चलिए मैं आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करके दिखाता हूँ। दोस्तों, ये है एडमिट कार्ड। एडमिट कार्ड आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कैंडिडेट का रोल नंबर दिया गया है, ये एप्लीकेशन फॉर्म नंबर है जब एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट किया गया था। ठीक है, date of birth, post code, ये सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। किस पोस्ट के लिए अप्लाई किया गया था वो पोस्ट, यहाँ पे पासपोर्ट साइज़ आपकी जो फोटो अपलोड की गई थी, सिग्नेचर, ये सारी चीज़ें दी गई हैं। ठीक है, एग्ज़ाम की रिपोर्टिंग की टाइमिंग क्या है, गेट क्लोजिंग टाइम क्या है और एग्ज़ाम सेंटर यानी कि वेन्यू कहाँ है, R K digital computer centre, right. Exam की date, day and timing, duration की कितनी देर का ये एग्ज़ाम होने वाला है। दोस्तों, दो घंटे का ये एग्ज़ाम होने वाला है। कैंडिडेट के लिए जो इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन वो ये कि कैंडिडेट जब अपने एडमिशन के टाइम पे इन द एग्जामिनेशन हॉल और examination centre, he she must carry e admit card, printed copy of e admit card, blue black ball pen लेके उसे जाने हैं रफ वर्क के लिए। ठीक है, और duly filled annexure B the facility of scribe is being availed, rough copy वहीं पे दी जाएगी। ठीक है, और अपना एक ओरिजिनल आईडी प्रूफ लेके जाना है जो गवर्नमेंट से अप्रूव्ड हो, और दो लेटेस्ट पासपोर्ट साइज़ के कलर्ड फोटोग्राफ्स लेके जाने हैं। दोस्तों, कोई अगर ड्रेस कोड है, कोई और इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन है तो दोस्तों वो मैं नहीं बता रहा हूँ। आप जब अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे एग्ज़ाम देने जाने से पहले आप इन इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस को अवश्य पढ़ के जाएँ। ठीक है दोस्तों, किसी तरह का कोई ड्रेस कोड है तो उसे भी फॉलो करें।
और बहुत स्ट्रिक्टली उसको फॉलो करें। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, जो कि किसके रिगार्डिंग था कि कैसे आप अपना DFCCIL का जो एग्ज़ाम होने वाला है 25 अगस्त को या और अन्य किसी डेट में, तो कैसे अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करें। तो इस वीडियो को ज़रूर फॉलो करें, ठीक है, अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए। और ये वीडियो आपको कैसा लगा ये, आ, हमें ज़रूर बताएं कमेंट करके, ठीक है। और आपके कौन-कौन से एग्ज़ाम आने वाले हैं या आप किस-किस जॉब के या किस गवर्नमेंट जॉब के एग्ज़ाम में इंटरेस्टेड हैं, तो दोस्तों हमें ज़रूर बताएं ताकि हम उस उन टॉपिक्स पर वीडियो बना सकें, ठीक है दोस्तों। और आपको और किस तरह की हेल्प चाहिए हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल पे जो नए हैं ना दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, ठीक है, और चैनल पर इसी तरह से अपना प्यार बरसाते रहें। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। वीडियो को पूरा ज़रूर देखा करें, अंत तक देखें। जितने भी तरह के लिंक्स हैं वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिए जाते हैं, आप वहाँ से भी हेल्प ले सकते हैं। फिर भी अगर आपका कोई डाउट रहता है तो ask, feel free to ask anything, anything about your doubts. जो भी डाउट है वो सब आप पूछ सकते हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर, और इस अच्छे से अपनी तैयारी करते रहे और अच्छे से अपना एग्ज़ाम दें। Thank you दोस्तों।